सिवान से बड़ी खबर आ रही है, डीएम अमित कुमार पांडे की कुछ दिनों से तबीयत खराब चल रही थी, जिसके बाद रविवार को स्वास्थ्य विभाग की टीम ने उनका सैंपल लेकर जांच के लिए भेजा था, जिसमें उनकी जांच रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। इसकी जानकारी सिवान के सिविल सर्जन ने दी है। यह आज की सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, डीएम अमित कुमार पांडे की कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। फिलहाल वह होम क्वारंटाइन चले गए हैं। आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों पहले ही स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे मैरवा में मेडिकल कॉलेज का निर्माण होना है, उसी का जायजा लेने के लिए पहुंचे थे, जहां पर सिवान के डीएम अमित कुमार पांडे सहित कई भाजपा के नेता, विधायक और भारी संख्या में कार्यकर्ताओं की भीड़ उमड़ी थी और सोशल डिस्टेंसिंग का वहां पर जरा सा भी ख्याल नहीं रखा गया था। उसकी भी हम आपको यह तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां पर सोशल डिस्टेंसिंग का जरा सा भी ख्याल नहीं रखा गया था। वहां पर स्वास्थ्य मंत्री भी पहुंचे थे, वहां पर सिवान के डीएम अमित कुमार पांडे भी मौजूद थे और भाजपा के विधायक और जो कार्यकर्ता हैं वह भी मौजूद थे और भारी संख्या में वहां पर भीड़ उमड़ी थी। उसकी यह हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। यह भी वजह हो सकती है कोरोना संक्रमित होने की, लेकिन यह सबसे बड़ी खबर हम आपको सिवान से बता रहे हैं। सिवान के DM Amit Kumar Pandey corona positive पाए गए हैं। फिलहाल वह होम क्वारंटाइन में है, लेकिन सिवान की जो जनता है थोड़ी सी भी उनमें समझदारी नहीं है। बिना वजह भी लोग भारी संख्या में सड़कों पर निकल रहे हैं। उसकी भी हम आपको ये तस्वीरें दिखा रहे हैं। देखिए कैसे सड़कों पर भारी संख्या में लोग निकले हुए हैं। यही वजह है कि लगातार कोरोना मरीजों की संख्या अब फिर से बढ़ने लगी है। कुछ दिनों पहले ही कोरोना मरीजों की संख्या में गिरावट आ रही थी। फिर से आपको हम एक बार बता दें कि सिवान के DM Amit Kumar Pandey corona positive पाए गए हैं। उनकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आया है। इसकी पुष्टि सिवान के जो सिविल सर्जन है यदुवंश राय, उनके द्वारा की गई है।